हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं जानता हूं अभी सबका भविष्य की चिंता है, नौकरियां छूट रही है, लेकिन इसी बीच एक खुशखबरी यह है कि एक दवाई जो कि जल्द ही मार्केट में आ जाएगी और फिर जनजीवन वैसे ही हो जाएगा जैसे हुआ करता था। तो भारत में बनी कोरोना वैक्सीन, दिल्ली में शुरू हुआ ह्यूमन ट्रायल। तो 30 साल के एक व्यक्ति को कोरोना वायरस की जो वैक्सीन है Covaxin, उसे दिया गया है, जिसे कि Bharat biotech कंपनी ने मिलकर ICMR के साथ बनाया है, जो कि Indian council of medical research कहलाती है, और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी जो कि वायरस से रिलेटेड इंस्टीट्यूट है उसके साथ बनाया है। इसको दो फेज़ों में ख़त्म होगा, जो कि पहला फेज है जो कि शुरू हो चुका है, जो कि एम्स दिल्ली, एम्स पटना और बाकी संस्थानों में किया जा रहा है। यह जो Covaxin बनाया है उसका पहला स्वदेशी परीक्षण स्टार्ट हुआ है और ये बहुत ही बड़ी बात है भारत के नज़रिए से कि भारत अपना ही एक वैक्सीन तैयार कर रहा है। अब बात करते हैं Covaxin है क्या। तो Covaxin एक ऐसी दवाई है जो कि ICMR Bharat biotech ने बनाया है कोरोना वायरस के इलाज के लिए। इसको बनाया है बायो सेफ्टी लेवल थ्री। तो बायो सेफ्टी लेवल थ्री क्या होती है? बायो सेफ्टी लेवल थ्री एक एरिया है जो कि उच्च नियंत्रण वाली जगह होती है, हाई कंटेनमेंट जोन बोलते हैं उसको। इस वैक्सीन का नाम B B V one five two भी कहा जाता है। इसको जो निष्क्रिय कोरोना वायरस होते हैं, निष्क्रिय कोरोना वायरस वो होते हैं जिन पे जान नहीं होती और जो कि एक्टिव नहीं होते, तो उन कोरोना वायरस से ये वैक्सीन बनाई जाती है और फिर शरीर में डाली जाती है। फिर शरीर में इसकी प्रतिरोधक क्षमता बनती है और उसके बाद जब कोई और स्ट्रॉन्ग जो कोरोना वायरस आते हैं तो उसको वो हरा देती है। Covaxin का ट्रायल जो है वो शुरू हो गया है, जिसमें एक व्यक्ति को दवाई दी गई है और उसको जांचा जा रहा है। तीस लोगों को पहले फेज़ में दिया जाएगा, जो कि अभी देने वाले हैं वो तीस लोगों को दिया जाएगा। सौ लोग टोटल एम्स में दिए जाएंगे। जो एम्स दिल्ली है उसमें सबसे बड़ा जो ट्रायल है वो होगा, जिसमें अट्ठारह से पचपन साल के लोगों को दिया जाएगा। जो सेकंड फेज होगा उसमें सेवन फिफ्टी लोगों को, सात सौ पचास लोगों को दिया जाएगा और देखा जाएगा जो कि बारह से पैंसठ साल के होंगे। ताज्जुब की बात यह है कि अट्ठारह सौ लोगों ने इस चीज़ के लिए अपना रजिस्ट्रेशन पहले ही करा लिया है। मेन बात यह है कि इस ट्रायल जो डोज होगा इससे पता चलेगा कि कितनी डोज जो है एक आदमी को देनी चाहिए ताकि वो ठीक हो सके, तो वो फिट हो सके, इसके लिए कितनी डोज देनी है वो देखा जाएगा। इस ट्रायल में चार ग्रुप बनाए जाएंगे, जिसमें से तीन ग्रुप्स को तो कोरोना वायरस की जो Covaxin दवाई है वो दी जाएगी और एक को दिया जाएगा इंसेफेलाइटिस, जो कि दिमागी सूजन रोग के लिए यूज़ होती है, और पता किया जाएगा कि आखिर लोग जो हैं उनको सच में ही इस चीज़ से कोई फ़र्क पड़ रहा है या फिर वो अपने आप ही बोल रहे हैं। तो इसीलिए इसका जब कोई भी एक इलाज होता है तो उसमें क्या होता है, एक डमी दिया जाता है। जैसे कि चार लोग हैं तो चार में से तीन को दवाई दी जाती है और एक को सिर्फ कुछ भी मिला के दे दिया जाता है। तो उससे भी पता चला जाता है कि इसके जो रिजल्ट हैं वो हंड्रेड परसेंट ठीक आ रहे हैं या फिर कुछ लोग झूठ बोल रहे हैं या फिर ट्रायल जो है फेक है। तो इसीलिए कुछ डमी ट्रायल्स भी दिए जाते हैं। फेज़ जो पहला होगा उससे पता चलेगा कि दवाई कितनी सेफ़ है या नहीं मानव के लिए। फेज़ टू में पता चलेगा कि शरीर की प्रतिरोधक जो क्षमता है इतनी मजबूत हो सकी है वैक्सीन डालने के बाद कि अब वो कोरोना से भी लड़ लेगा। जो फेज़ पहला है उसमें 375 वॉलंटियर्स होंगे, 375 लोग जो होंगे वो फेज़ वन में उनको वैक्सीन का ट्रायल दिया जाएगा और जो बाकी 750 लोग होंगे उनको फेज़ टू में जो है वो ट्रायल दिया जाएगा। असली बात यह है इस वैक्सीन की कि यह सिर्फ 15 अगस्त से पहले ठीक हो जाएगा, मतलब इसका जो ट्रायल है वो 15 अगस्त से पहले कर दी जाएगी। और ये एक चुनौती है क्योंकि इसमें जो है छः से एक साल लग जाते हैं, छः महीने से एक साल इसमें कम से कम लगता है। लेकिन ICMR ने बोला है कि 15 अगस्त से पहले इसको कर लिया जाएगा और ये एक साल के अंदर अंदर मार्केट में भी उपलब्ध हो जाएगा। तो क्लिनिकल ट्रायल जो होता है महीने और साल लेता है। लास्ट वाला जो सबसे तेज जो रिकॉर्ड बनाया है क्लिनिकल ट्रायल का, जिसमें कि Covaxin बना के दे दी जा चुकी थी, वो चार साल में बनी थी। तो अब देखना होगा क्या ये एक साल में पूरा हो सकता है या नहीं। और उसी में भारत कोरोना के मामले में थर्ड नंबर पे आ गया है। तो पहले जो नंबर पे है वो है यूएसए, दूसरे नंबर पे है ब्राज़ील, पहले में यूएसए, दूसरे में ब्राज़ील, तीसरे में इंडिया। तो यूएसए के जो टोटल केसेस आए हैं वो है 42 लाख, जो कि टोटल केसेस हो चुके हैं। 23 लाख जो हैं ब्राज़ील के हैं और इंडिया के हैं 13 लाख। तो गाइस इस सिचुएशन में अभी जबकि वैक्सीन बननी तैयार हो चुकी है तो हमारे लिए बहुत बड़ी खुशी की बात है। तो इसीलिए हमें घर में रहना होगा और सुरक्षित रहना होगा ताकि इसके केसेस पे हम कंट्रोल कर सकें। और सब अपना ख्याल रखिए। Thank you so much guys, God bless you all. आज के लिए इतना ही।